सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भेरा नमस्कार जैसा कि आप लोगों को पता ही है मेरे नाम है सुमेर और मैं हूँ आपकी टीचेर और आपकी करियर सलाकार प्यारी बच्चों यह वीडियो बहुत ही महत्योपूर्ण उन सभी अभ्यारतियों के लिए जो दोजार चौब सब्सक्राइब करेंगे इसके साथ कितनी सीटेंज बार है और कौन कौन से कॉलेज में हैं आपके लिए सीटें वह सारी जानकारी में दे देंगे इसके अलावा बच्चों के डाउट होते कि क्या मैं हम एक से जादा कोड भर सकते हैं लेट से कि जैसे कोई बीए वाले बच इस वीडियो का दूसरा पार्ट भी आएगा वहोगा बिया इन स्पैशल एजुकेशन में जो बच्चे डैली उनिवर्सिटी के लिए टार्गेट करने उनके लिए वह वीडियो होगा ठीक है तो यह पार्ट वन है पार्टों में आप देख सकते हैं उसका मैं लिक जो है व फोन पर बात कर सकते हैं जिसकी किफीस होती है 1.99 रुपीज मेरी टीम को आप कर सकते हैं तो चलिए बच्चो स्टार्ट करते हैं तो प्यारी बच्चो यह है वो पीडियाफ जो की डैली उनिवर्सिटी ने अपनी ओफिशल वेबसाइट पे जारी कर दिया है जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल सामने पोस्ट ग्राजुएशन एड्मिशन अकैडमिक सेशन 2024-25 उनिवर्सिटी आफ डैली ठीक है तो यह वो पीडियाफ है जो की आप मेरे टैलिग्राम चैनल से भी ले सकते हैं और इसे में आपको डीटेल जानकारी आपको बियाट के को क्या है कौन सा कोड भना है क्योंकि हमेशा की तरह बच्चों को कोड का कन्फूजन रहता है इस साल जो कोड है वह सी ओक्योपी 034567 तो आप देख सकते हैं बहुत लंबा पीडिया पे हम डारेक्ली जले जाएंगे 71-73 क्योंकि 70 तो देखे सबसे पहले तो बैचलर ऑफ एजुकेश इस पर ध्यान हमें देना है वास यह हमको बेडा पार लगाएगा ठीक है या अगर आपका बैचलर नहीं है तो मास्टर डिगरी भी चलेगा और जो बच्चे इंजुनियरिंग वगेरा के हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं ठीक है लेकिन उन्होंने एक बात स जो मैनेजमेंट वाले बच्चे न वो डेली उनिवर्सिटी को फॉर्म नहीं भर सकते हैं यह उन्होंने बोला है और नीचे भी लिखा है वो मैं आपको बात में बताऊंगे ठीक है तो इसमें 50% मार्क्स आपके ग्राजुएशन में आपके होने चाहिए ठीक है अगर आप इसी एवस कैटेग्ड लें 50% मार्क्स यहां पर दिया ठीक है तो यह तो बात हो गई एजुकेशन कालिफिकेशन और परसंटेज की अब बात करते हैं कोड की वह यह कोड में क्या चक्कर है तो आप देख सकते हैं यहां पर सी ओक्यों पी 06 है ठीक है पी 07 है पी 05 है और समझने वाली बात तो यह कि हमारा कोड कौन सा हमें कौन सा बरना तो देखिए उसके लिए गाइडलाइन दी है यह इसे पढ़िया ध्यान से वह यह कह रहे हैं कि CUT paper the candidate will have to choose only one CUT paper only one यानि कि आपने एक CUT paper choose करना है in which he or she will pursue his or her subject category and teaching subject तो वह कह रहे हैं कि आप अपने subject category और teaching subject को pursue करेंगे लेकिन उसके लिए आपने एक ही जो paper है code है उसे choose करना है उसके लिए भी guideline क्या लेकिया है he she must have studied one teaching subject in the qualifying degree bachelor of degree और master degree for at least 200 marks और at least 12 credit अब देखिए यहां पे समझे आप वो यह क्या कह रहे हैं कि जो बच्चे मान लीजे कि जो भी बच्चे इसमें code भरेंगे तो code भरते समय जाहिर सी बात है कि उस subject बीट करने के लिए क्या चीजे हो चाहिए होती बीट करने के लिए चाहिए होते है कि graduation में आपने जो subject पढ़े होते हैं वो ही subject आप बीट में जाके as a teaching subject पढ़ते हैं मतलब कि उसके आप आने वाले भविशे में teacher बनेंगे तो वो यह कह रहे हैं कि जो बच्चे जिस code को भरेंगे वो यह ध्यान रखें कि कम से कम वो subject उन्होंने अपना graduation में पढ़ा होना चाहिए और 200 नंबर का पढ़ा होना चाहिए उन्ही subject को वो अपने as a teaching subject में डालेंगे ठीक है यह उन्होंने बोला है अभी जैसे मान लीजे science का बच्चा है तो जैसे मान लीजे science में आपके biology, chemistry, integrated science और physics थी तो आपका जो code होगा वो coqp06 होगा mathematics है तो उसका है coqp07 language में अगर आपने करना है तो coqp05 और social science में तो social science में अगर आपने graduation में economics, geography, history दी है उन्होंने political science, social science, psychology and sociology इन में से उन्होंने बोला है कि इन में से कोई भी subject चलेगा लेकिन वो subject आपने अपने graduation में कम से कम कितने का पढ़ा होना चाहिए 200 marks का तो तब आपका code जो होगा वो होगा coqp04 और commerce के लिए उन्होंने बोला है जो दूसरी language में कर रहे है पंजाबी में उर्दु में और home science उनके लिए उन्होंने बोला है कि आपका common code होगा coqp03 तो अब हमें समझ में आ गया है कि जो social science के बच्चे उनका code है coqp04 जिनका science का ह और इन्होंने कोई जैसे किसी ने honors mathematics से किया होता है तो P07 है और कोई जैसे किसी ने English honors वगेरा से किया है तो P05 में जाएंगे ठीक है नेक्स्ट आहां यहां पे उन्होंने एक चीज और एड किया है कि देखिए कुछ बच्चे होते हैं जो बीए में भी अपना mathematics ले लेते हैं बच्चे बीए में बीए with maths करते हैं उनके लिए उन्होंने क्या बोला है candidates with BA और MA in mathematics और BCOM past honors will also be eligible for subject category mathematics मान लिजे कि आपने commerce है किया है ठीक है COQ P03 आपने भरा है लेकिन आपने commerce में एक maths भी आपने अपना subject लिया है यह लाइक आपने BA भी लिया है BA में आपने plus maths लिया है तो वो यह कह रहे है कि BA वाला बच्चा अपना social science भी भर सकता है प्लस mathematics का जो P07 code है उसको भी भर सकता है तो same lies with BCOM के बच्चों के साथ और जिन्होंने BA या MCOM किया हो with mathematics अगर किया है तो वो अपना code भर सकते हैं इस code को भी भर सकते है ठीक है यही मतलब है यहाँ पर बाकी यहाँ पर लिखा है कि psychology will be जो offered है वो Central Institute of Education में offer की जारी है with MCOM will be eligible for subject category of commerce also तो जैसे जो commerce वाले बच्चे है MCOM वाले उनको COQ P03 के लिए भी वो eligible है अब यहाँ पर कुछ है कि home science वाले बच्चों के लिए लेडी इर्विन college वगेरा में ही आपको दिया जाएगा लेकिन उन्होंने home science वाले बच्चों के लिए है कि all home science candidates will be offered home science as a pedagogy 1 और home science as a pedagogy 2 लाइक की जैसे और होता है कि पैडगोगी सब्जेक उनके हिसाबस होता है लेकिन home science वाले लोगे उनने बूला कि दोनों ही जो पैडगोगी होगी वो home science ही होगी लेकिन कि यवर उसका जो चेंज होगा वो पैडगोगी 1 और पैडगोगी 2 होगा ठीक है और जैसा कि मैंने बोला कि management वाले बच्चों को और law वाले बच्चों के लिए उनने मना किया तो आप देख सकते हैं एक candidate with a degree in management law will not be eligible for be apply for the beard program I don't know उनने क्यों इस तरीके से बोला इस बार बट यही गाइडलाइन से डेली उनिवासिटी की अब आप देख लीजे यह आपके colleges हैं जो की आपके वियर्ड में होंगी लेडी इर्विन कॉलेज Department of Education महरसी बालमिकी कॉलेज शाम प्रशाद मुखरजी College of Women हैं और यह आपकी home science, science, mathematics, language, social science, commerce इतनी सीटे आप लोगों के लिए हैं तो खुल मिला के देखें 50 सीटे यह हैं इस तरीके से home science में और SC के लिए इतनी हैं ST, OBC, EWS महरसी बालमिकी का भी आप देख सकते हैं आपे महरसी बालमिकी का कितना है तो यह सारी सीटे आप इलकुल स्क्रीन सॉट ले सकते हैं और इसको अपना सेव कर सकते कहीं पे भी और आप चाहे तो पीडियाप भी ले सकते हैं मेरे टेलिग्राम से आपको मिल जाएगा ठीक है तो यह है बच्चों आपका प्रोग्राम अब मुझे नहीं लगता कि इस पीडियाप को सुनने के बाद और देखने के बाद अगर आपका कोई डाउट होगा अगर कोई डाउट है तो निश्यत रूप साप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर मैंने आपके कमेंट का जबाब दिये दिया तो वेरी गूट नहीं तो फिर आप डारेक्टली मुझे से फोन पर कंसिल्टेशन ले सकते हैं उसकी फीस होती है तो यह आपने देख लो कोड उन्होंने COQP03 जो है जो स्टांडर्ड कोड है वो सारी उनिवसिटी के जिहान में रखना है ठीक है देखे यह है COQP06754 और यही है बच्चों गाइडलाइन आप लोगों के लिए बाक और आई हो कि वीडियो आपको क्लियर हो गया है और किसी को डारेक्ट कंसल्टेशन ची तो कॉन्टाक्ट कर सकते हैं मेरी टीम को आपको रिवर्ट करेंगे त पुशना अच्छे एंटर स्टेक वीडियो साथ तब तक के लिए जाहिन जय भारत धन्यवाद सत्यमीव जयते धन्यवाद जाहिन